उत्तर प्रदेश के भदोई जिले के आदर्श कोतवाली गूपी गंजी अंतरगत श्रीमत भागवत सप्ता का आयोजन आदर्श ग्राम कौलापुर में किया गया जिसमें कथा वाचक रतनेश जी महराज द्वारा श्रीमत भागवत कथा सुनाय जा रहा है आपको बता दे कि इस भागवत कथा के आयोजक माखन मिश्रो ने किया है इस कथा के दौरान रतनेश जी महराज ने बताया कि आत्मा अमर है और शरीर नर्ष्ट हो सकता है किन्तु आत्मा नहीं एवं बिना भगवान के शरण में गये किसी भी जीव का कल्यान संभव नहीं है और साथ ही साथ महराज ने यह भी बताया कि अपने माता पिता एवं गुरू का सदेव सम्मान करो क्योंकि इनसे बढ़कर और कोई नहीं और वहीं कथा कि तुरन बाद आर्थी कर प्रसाथ वित्रका भी आयोजन किया गया